नमस्कार दोस्तों, मैं रणधीर फिर एक नए वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। उम्मीद करता हूँ कि इस कोरोना पेंडेमिक में, जैसा कि आज का दिन मैं कोरोना फिर रेज कर रहा है थोड़ा सा, तो जो भी मेरा वीडियो देख रहे हैं उनसे आग्रह है कि प्लीज़ कीप डिस्टेंस, बिना मास्क के बाहर मत घूमें। आप अपने तो जान बचाएं, साथ में अपने फैमिली को भी खतरे में ना डालें भाई। आप जब बिना मास्क के बाहर निकलते हैं तो ये सोचिए कि आपके घर वाले रिस्क पे हैं। जब ये आप सोचेंगे तो शायद आप सेफ्टी के साथ बाहर निकलेंगे। धन्यवाद। भय क्या है? भय क्यों होना चाहिए? मेरे हिसाब से भय ज़रूरी है, भय की सत्ता भी होनी चाहिए। अगर आपको भय नहीं होगा कि कोरोना से मुझे नुकसान होगा, तो आप अपने साथ-साथ अपने फैमिली को भी खतरे में डाल सकते हैं। तो भय हमें बहुत कुछ सिखाता है। ये भय क्या है, भय क्यों होता है, कभी आपने सोचा है? क्या होता है जब हम कहीं जगह पे होते हैं और भयभीत हो जाते हैं? इसका बड़ा ही दार्शनिक और एक अलग व्याख्या हो सकता है। जब आप जहाँ पे रहते हैं, जिस जगह पे, आपको वहाँ भय नहीं लगता। आप दूर देखते हैं वहाँ जाऊँगा तो वहाँ पे कुछ हो सकता है। और जब भी आपका consciousness, जो आपका चेतना consciousness होता है, आपका will powerful होता है, आप भयभीत नहीं होते। आपने सुना होगा कि लोग बीमार जब पड़ते हैं, मैंने भी अपनी माँ से अपने बचपन में सुना है कि जब बीमार होता है बच्चा, तो बच्चा क्या मतलब जवानी तक ब-, लोग अपनी माँ के आजू बाजू सोते हैं, या माँ बोलती है कि लोहा रख लो, ऐसा क्यों होता है?
आप जब वीक होते हैं तो आपको डर क्यों लगता है? ज़िंदगी में आपके पास जहाँ भी खाली जगह होता है, लोग तो ना निगेटिव वाइब्रेशन आ रहा है, जहाँ मूवमेंट नहीं होता ना, वहाँ बैड एनर्जी आ जाती है, निगेटिव वाइब्रेशन उसको बोलते हैं। और जो जगह आपका जगह खाली हो गया, आपका व्हील पावर जहाँ कम हो गया, आपके कॉन्शसनेस जहाँ कम हो गया, आपके जो आपका ब्रह्मांड है, इनर ब्रह्मांड, वहाँ जब आपका कॉन्शसनेस जहाँ पे कम हुआ, स्थान रिक्त हुआ, तो वो तो भरेगा। भरेगा कौन? कोई भी रिक्त स्थान होगा तो उसको भरेगा, एनर्जी आती है। अब एनर्जी निगेटिव और पॉजिटिव दोनों होती है। निगेटिव एनर्जी ही क्यों आती है? कभी आपने सोचा है कि आपके दरवाजे पे कोई साधु चोरी करने आया है, कोई अच्छा आदमी आपके घर में बिना बुलाया घुस गया? कभी सुना है कि खिड़की के रास्ते कोई अच्छा आदमी या कोई कहीं से बाहर से घुस गया चोरी से? कभी सुना है? नहीं। को उसको आने के लिए आपके घर में छुप के आने की कोई ज़रूरत नहीं है, चोरी से आने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उसको कुछ चुराना नहीं है, कुछ लेना नहीं है आपसे। आपके पास ऐसा कुछ भी नहीं है जो वो ले सकता है, क्योंकि वो संसारिक चीज़ों में विश्वास ही नहीं करता, चाहे आपका शरीर हो या आपकी संपत्ति हो। लेकिन जो चोर होता है वो चोरी से आएगा। कब? जब रात के अंधेरे होंगे, जब सब लोग सो रहे होंगे, जब देखेगा कि अब सही समय है, अब कमज़ोर पड़ सकता है सामने वाला, क्योंकि वो तो सो रहा है। सोना मतलब कमज़ोर पड़ रहेगा, पड़ रहा है, तब वो आएगा। तो चोरी करने कौन आता है? चोर आता है, मतलब बैड एनर्जी। तो जब भी आप कमज़ोर होते हैं, रिक्त हो, स्थान होता है, मतलब सो रहे होते हैं, आपका कॉन्शसनेस सो रहा होता है, जिस, जिस स्थान पे रिक्तता होती है कॉन्शसनेस का, वहाँ पे बैड एनर्जी आता है। इसीलिए लोग क्यों बोलते हैं भूत का डर लग रहा है, ऐसा लग रहा है। इसकी व्याख्या यही है कि जब कॉन्शसनेस आपका सो जाता है, और अच्छी एनर्जी तो आती नहीं है, अच्छी एनर्जी को ज़रूरत नहीं है आपके शरीर का, लेकिन जो बैड एनर्जी है उसको आपका शरीर चाहिए तृप्त के लिए, जो भोग करना चाहता है, जो, जो भी समाज में या जीवन में भोग करना है तो बिना शरीर के भोग नहीं कर सकता। इसलिए वो आपको डर लगता है, इसलिए वो आपको वह जो आपके consciousness में वो समाने की कोशिश करता है, इसलिए आप डरते हो। ये तो एक अलग व्याख्या हो गई, इसे मैं काफ़ी बड़ा बोल सकता हूँ, और अब आपको नहीं आया तो बोलिएगा तो मैं अगले वीडियो में समझाने की भी कोशिश करूँगा। भय क्या है? एक बार चलिए कहानी शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से फिर निवेदन करता हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, लाइक करें, और अच्छा नहीं लगे तो डिसलाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। आप देखते हैं मेरा वीडियो, चाहे कम देखते हो चाहे ज़्यादा देखते हो, मुझे अच्छा लगता है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि देखने के साथ साथ आप लोग प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें। अभी भी भय की कहानी शुरू होती है। एक संन्यासी के पास एक आम आदमी गया, बोला बाबा दुनिया में तो सब कुछ पाया मैंने, मैंने सुना आप बहुत सिद्ध आदमी हैं, आप जंगल में अकेले रहते हैं और आपका, आपने ईश्वर को देखा है, भगवान से आपका मतलब कांटेक्ट है, सुना है। मैं भी चाहता हूँ कि मतलब बहुत ज़िंदगी जी लिया, अब एक ही इच्छा रही मेरे ज़िंदगी में कि मैं कैसे ईश्वर को पालूं या ईश्वर को का सामना हो जाए। तो संन्यासी ने बोला कि भाई इसके लिए तो पहले भयमुक्त होना पड़ेगा। देखो मैं कितना भयमुक्त हूँ, यहाँ जंगल में अकेले हूँ, कोई डर नहीं है मेरे को किसी चीज़ का, तो मैंने सब कुछ त्याग दिया। जब मेरे पास सब कुछ था तो मेरे को डर नहीं था कि मतलब मैं सब कुछ त्याग दूंगा तो मेरा क्या होगा, मैं जंगल में चला जाऊंगा तपस्या करें तो मेरा क्या होगा, मैं बीमार, मतलब तरह तरह के उसने बताया। तो बोला कि पहले भयमुक्त होना पड़ेगा। बोला कि कैसे भयमुक्त हो? तभी अब ईश्वर की विडंबना है कि समय का पुकार था, उसी समय सिंह शेर ने दहाड़ मारा जोर से, तो दहाड़ मारा तो बंदा कांपने लगा दूसरा वाला। तो वो बोला कि अरे भाई अरे आप क्यों डर रहे हो? संन्यासी ने बोला उस बंदे से। कह रहा अरे यार आपको डर नहीं लग रहा है, लेकिन मुझे तो बहुत डर लग रहा है, बताइए आप। कह रहा मैं तो कह रहा कि आप ईश्वर को पाने की आप में क्षमता नहीं है, आप ईश्वर को नहीं पा सकते। आपको ईश्वर, क्योंकि आप, मैंने पहले ही बोला था कि ईश्वर को पाने के लिए आदमी वही कर सकता है सब कुछ त्याग दो, उसमें भय ना हो। साहसी व्यक्ति ही ईश्वर को पा सकता है। तो आपने, आप घबरा गए एक शेर के आने से। तो बोला कि ठीक है, अभी मैं क्या करूं? तो उसके बाद वो बोलता रहा। बोलने के बाद बोला कि आप यहीं, बोला कि आप यहीं रख, रुको, मैं आपको दूसरा कार्य बताता हूँ। आप, मैं अभी आता हूँ अपनी कुटिया से और आपको दूसरा कार्य बताता हूँ, तो आप कर, करके दो मेरे को, फिर मैं आपको देखूंगा कि आप मेरे कसौटी पे कस, कसे जा रहे हो कि नहीं, और मेरे कसौटी पे आप खरे उतरते हो या नहीं। वो बंदा वहीं खड़ा रहा। संन्यासी अपनी कुटिया में गए। वो बंदे ने क्या किया, वो पत्थर पे जहाँ पे बैठे थे वहाँ पे उनके भगवान का नाम लिख दिया। मतलब जि, जिस धर्म का हो, उनके आराध्य, जिसको आराध्य का मानते थे या जिसकी पूजा करते हो, जिसकी अर्चना जो भी करते हो, इज्जत करते हो, उनका नाम लिख दिया। जब संन्यासी आया ऊपर से तो बोला कि देखो आपको छः दिन मेरे कुटिया में रहना पड़ेगा, मैं जो होऊंगा वो बताऊंगा। ऐसे कहते कहते वो जब पत्थर पे चढ़ने लगा तो अचानक उसने पत्थर पे देखा, अरे क्या लिखा हुआ है। वो पैर आप पीछे खींच लिया, पैर पीछे खींचा तो वो बोला अरे क्या हो गया? अरे नहीं, अरे ये पत्थर पे कैसे पैर रख सकता हूँ मैं, इस पे तो मतलब मेरे आइडियल का नाम है, उनका चित्र बना हुआ है, मैं तो रख ही नहीं सकता। तो बंदे ने बोला बाबा डर तो आप, आप भी रहे हो, आप भी पैर डर से नहीं रख रहे हो कि पता नहीं क्या अन्यथा हो जाएगा। तो भय आपको भी है, मुझे शेर का है और आपको आपके चिंतन का है। मेरा तो शेर नहीं है तो मेरा डर ख़त्म हो जाएगा, लेकिन आपकी जो भय है वो आपके अंतरात्मा में, आप कभी भी जाओगे वो आपका पीछा नहीं छोड़ेगा। इसलिए भय पालो, बाहर, अंदर नहीं। अंदर अगर आप में भय समा गया, निगेटिव वाइब्रेशन, सोच, आपके सोच में अगर ये निगेटिव वाइब्रेशन, निगेटिविटी आ गई, भय आ गया, तो आप ज़िंदगी में कभी भी सुख नहीं भोग सकते, कभी सफलता का स्वाद नहीं चख सकते। सफलता एक अजीब सी विडंबना है। कोई आदमी सौ करोड़ पाकर या बड़े पोस्ट पाकर भी सफल नहीं हो पाता, कोई छोटा सा शिक्षक होके भी और छोटी सी नौकरी में भी सफल हो पाता है। सफलता का अपना अपना आकलन है। तो सफलता एक आपका स्वाद चखना, भयमुक्त होके कि कल ये नौकरी चली जाएगी तो क्या होगा, ये पैसे चले जाएंगे तो क्या होगा, इस भय से आप मुक्त होएं, उसका स्वाद चखें जो आपके पास है। पता नहीं कल हो ना हो। बी इन प्रेजेंट, मैं हमेशा से बोलता हूँ, जो आपके पास चीज़ें हैं उसका उपभोग करें, उसका स्वाद चखें, उसका आनंद उठाएं। कल के चक्कर में आज ना खोएं, कल किसने देखा आए ना आए। धन्यवाद। मैं उम्मीद करता हूँ ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, डिसलाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। धन्यवाद।